कल सिर्फ और सिर्फ दोस्तों इवेंट नहीं मेगा इवेंट होने वाला है एक्सपारी के साथ साथ दोस्तों बजेट डे और जो वॉलिटिलिटी जो एकसाइटमेंट पीक पे अभी से हैं वो कल के दिन 10 गुना होने वाला है और जो लोग मेरे फ्री वाले ग्रोप पे नहीं जुड़े हैं जोइन टेलीग्राम बोलके डिस्किट साथ में लिंक दे दुआ हूं दोस्तों उस लिंक को क्लिक करके अभी कभी जोइन कर लीजिए क्योंकि कल के दिन लाइब मार्केट में कुछ स्पेसियाल लेवल मिलेगा हमेशा में लेवल देता हूं लेकिन कल बजेट डे स्पेसियाल लेवल रहने वाला है जैसे उस दिन 24,316 के नीचे ब्रेकडाउन होने से पहले ही निवटी में सेल करने को कहे दिया था और जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ दोस्सों 52 पॉइंट का पॉल हुआ दोस्तों और एसे ही मैं हमेशा निवटी और बेंग निवटी का लेवल लाइब मार्केट में देता हूं तो जाके फ्री वाले ग्रूप पे जुट जाएए जैसे 22,000 के नीचे सेल करने को कहा था और जैसे ही ब्रेकडाउन दिया 200 पॉइंट से जादा दोस्तों डाउन फॉल दिया और ये तो भाई डेली का निवटी से हैं लाइब मार्केट में लेकिन कल के दिन बजेट डे हैं और ये वीडियो दोस्तों बजेट डे एक्सपारी स्पेसियाल फिन निवटी के लिए वीडियो हैं डेफिनेटली आप लोग पूछेंगे कि भाई अगर ये वीडियो पे आप सिर्फ वासी फिन निवटी एक्सपारी स्पेसियाल बजेट डे डिसकस करने वाले हैं तो बा दोस्तों सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल ऐगन प्रेस कर लीजे और कल के लिए आपने जो भी कॉल पूट लिया है कमेंट करके बता दीजे मेरे भाई 101% में रिप्लाइ दे दूँगा क्योंकि आज सबको मैंने रिप्लाइ दिया जो लोग बोले थे हमने सर पुट होल्ड के उनको मैंने कहा कि भाई एकजिट मार लोग खुलते हैं उन्होंने फाइदे में रहे और जो लोग बोले थे सर हमारा कॉल होल्ड हम क्या करें उनको कहा था पहला पांच मिनिट का हाई ब्रेक करने के लिए वेट करो और जिन लोग ने मेरी बात माना डेफिनेटली वो भी profit से निकल गे नुकसान नहीं हुआ इसलिए दोस्तों comment कर लीजे और ये सब के लिए मैं हक से यार आपको like का target देता हूँ ये वीडियो का like target है 150 like और मुझे यकीन है यार आप लोगों पे definitely आप ये like target को पूरा कर लेंगे चलिए दोस्तों start करते हैं plan number A से budget देहें कल के दिन 11 बजे के बाद चालू होगा तो क्या plan रखना है वो भी मैं आपको वीडियो के आखिर में और थोड़ा सा advance बताऊंगा थोड़ा long वीडियो हो सकता है लेकिन ध्यान से दिखे सेकेंड वीडियो आएगा निप्टी बेंग निप्टी पे डिसकस करेंगे पहला plan अगर कल के दिन दोस्तों फ्लेट टू लिटिल गेप अप खुल जाए या फिर गेप डाउन इसी जोन पे ही खुले and then 23,659 के उपर आपको ब्रेकाउट करता हुआ दिखा ब्रेकाउट करके रिटेस्ट करके उपर जाता हुआ दिखा then definitely buying कर सकते हैं लेकिन 23,711 एक resistance हैं बो टूटा तो 23,708 बना जाता हैं और बो टूटा तो बहुत बड़ा momentum देगा एक एक level एक एक region मैं अभी आपको बताने वाला हूँ मैंने क्या कहा plan number है अगर फ्लेट खुला जो की नहीं खुलने वाला कम चांसे फिर भी हम बोलते हैं दोस्तों अगर फ्लेट खुला and 23,659 एबब हम buy करेंगे इसके पीछे region क्या है सबसे पहला region है trend line अगर आप दिखो आखिरी में आते आते अगर आप दिखोगे ये trend line को कही ना कहीं breakout करके close दे चुका है तो simple बात हैं दोस्तों यहां से confirmation लिया दूसरी बात क्या है कि 23,659 जो है एक छोटू सा resistance है यहां पर आप दिखोगे दोस्तों दो बार यहीं level से ही आज के दिन कही ना कहीं फिर निप् कर देगा ना तो proper दोस्तों अगर आप देखोगे ये एक W pattern बन रहा है proper W pattern above 23,659 दोस्तों proper कहीं ना कहीं W pattern बन रहा है और after W pattern breakout हम कहीं ना कहीं buying के तरफ जाएंगे clear हो गया दोस्तों so 23,659 एबब हम buying के तरफ जाएंगे plan number अगर मैं बात करूँ B लेकिन उससे पहले और थोड़ा सा मैं बता देता हूँ मैंने एक बात कहा कि देखिए 23,659 के उपर दबाय करेंगे बट एभब मैंने क्या कहा था 23,711 बड़ा move देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों यह आज का दिन का top है क्योंकि upside का momentum तो किया था लेकिन इसी point से कहीं ना कहीं downfall दिया है तो कल के दिन अगर यह breakout करता है तो और भी इससे बड़ा resistance को मिले 23,758 यह अगर पार हो गया तो कल के दिन बड़ा move देखने को मिलेगा तो तीन resistance नोट कर लिए सबसे पहला है 23,659 आपटर breakout target यह और यह break करने के बाद आपको बड़ा move देखने को मिल सकता है तो थोड़ा सा cautious भी रही है क्योंकि कल के दिन budget है तो यार कुछ भी हो सकता है क् technical इतना काम नहीं करता और genuinely मैं अगर चाहता तो आपको strategy दे पाता जैसे हमेसा हर एक budget day में देता हूँ लेकिन पिछले बार जितना hype वहा था उतना काम दिया क्या नहीं normally ही काम दिया तो कहीं नहीं मतलब है hype create किया जातना है budget day बड़ यार मैं fact बात बोलता हूँ आपको strategy जो लोगों ने देखा पचास तीस हजार कमा जो थेंक्यू वोल के भाट से पर मेसेज किये थे मेरा election special strategy आपने देखा होगा दोस्तों कि जो तीन नंबर का एक candle बनेगा यह वान हवार candle एक दो तीन घंटे के बाद जो भी वान हवार का candle बनेगा उसका low toot नहीं मैंने sell कर करने को दिया था और बेंग निफ्टी पंदरा सो पॉइंट है फिर तीन हजार पॉइंट सम्तिंग फॉल किया था निफ्टी भी लोगों ने एप्रिसेट किया वो सही strategy था तो कल के दिन नॉर्माली रखके चलते हैं ठीक है लान नंबर एक लियर है दोस्तों प्लान नंब और पूट के तरफ जा सकते हैं रीजन बहुत सिंपल है यहां पर आगर आप देखोगे दोस्तों प्रॉपर कहीं ना कहीं यह एक रेजिस्टन्स था आज के दिन और यहां से ही केंडल ने पहला केंडल रीजेक्ट लिया था लेकिन यह रेजिस्टन्स को ब्रेक आउट करक हैं प्लान नंबर सी के तरफ जाते हैं रुकिये मैं यही नहीं बोलने वाला हर दिन जैसे बोलता हूँ गेप खुला तो कल पुट बाई कर लो नहीं कल अबेसी बात हैं दोस्तों कहीं ना कहीं बजट दे तो स्टेटीज थोड़ा अलग रहेगा तो कल के दिन अगर मार्के नीची की तरफ आए जाएगा ठीक बात हैं अगर गेप खुल गया डेफिनिटली नॉर्मल डे होता तो मैं यहीं बोलता है यहां पर आप देख सकते हैं एक रेजिस्टन्स हैं और गेप खुला तो यहां से नीची की तरफ आएगा यह भी सही होता लेकिन कल बजट हैं तो कल अगर गेप खुलाना मेरे अगर आप बात मानें तो आपको कहिना कहीं आदे घंटा या फिर 15 मिनिट आदा घंटा तो रुख जाना चाहिए मार्केट को अब्जर्ब करना चाहिए क्या होता है उसके बाद अगर कल के दिन गेप खुलके मार्केट साइड वेज रहा या फिर दोस्तों कुछ-कुछ मैं आपको कंडिसन देता हूं या फिर मार्केट माल लेते हैं कहीं नहीं कहीं गेप खुलके थोड़ा सा इस टाइब का डाउन आया यह से साइड वेज रहा रहने दीजिए उसके बाद यानि कि 15 मिनिट या फिर आदा घंटे के बाद आप आप प्रोब्लेम जाने दीजिए उसको उसके बाद आपको क्या गरना है दोस्तों करकल गेप खुला और जो भी कहीं न कहीं डे का रेंज बनाएगा डे का हाई बनाएगा पहला 15 मिनिट का आदा घंटा जो भी आप वेट करेंगे उसके बाद अगर आपको डे हाई भी ब्रेक करता हुआ दिखा तो भी दोस्तों कहीं न कहीं हम कॉल के तरफ ही जाएंगे क्योंकि कल अगर गेप खुला तो यह सारे रेजिस्टेंस के आज पास ही कल गेप खुलेगा और कल बजेट डे हैं और डेफिनिटली कल इसका कहीं न कहीं एक्सपारी भी हैं तो बहुत सारे कॉ कॉल राइटर कॉल को सेल किये होंगे तो कल अगर गेप खुलके इस एरिया पे थोड़ा घुमा फिरा फिर ब्रेक आउट देने लग गया तो डेफिनिटली जितने भी कॉल राइटर हैं दोस्तों वो पेनिक करने लग जाएंगे आर यार कुछ भी हो सकता है बोलके और एक पिर थोड़ा साइडे दो कि अगर ब्रेक आउट करता हुआ दिखाना तो आपका जब तीन सो रुपे आपने सेल क्या है और जब वो तीन सो असी पहुंच जाएगा आपको डर लगने लगेगा और भाई कल इवेंट हैं तो मलब एक एक स्पाइक वॉल्यूम के साथ मलब एक वन साइडे कहीं नहीं के सडन मोमेंटम दे सकता है तो कॉल राइटर भागेंगे तो सौट्स कवरिंग रिली भी आ सकता है अगर बजेट सबको पसंद आया उस हिसाफ से कहीं नहीं सेंटिमेंट रहा तो ठीक हैं तो कल अगर मार्केट गेप खुला 15 मिनिट के लिए व बोल नहीं सकता दोस्तों क्योंकि अलगर गेप खुला फिर नीची की तरफ आदे घंटे बात हो यहां पर सपोर्ट हैं फिर यहां से उपर उड़ सकता हैं तो डोंट वारी अबाट इट मैं गेप आप के बाद ब्रेक आउट में बाय के लिए वोला वर नीची के लिए कु तो सेल भी हो सकता हैं क्योंकि तेखिए अगर कल के दिन माल लेते हैं दोस्तों पॉइंट का गेप डाउन खुला ठीक हैं तो यहां पर क्या होगा दोस्तों लोगों के मन में अब्यसी बात है यह थोड़ा सा डर आ जाएगा मार्केट गेप डाउन खुल नहीं आरे आज ब 15 मिनिट वेट करना है उसका जो भी रेंज बनेगा जो भी 15 मिनिट केंडल बनेगा उसका लो टूटते हैं दोस्तों पुट के तरफ जा सकते हैं और सेम रीजन है कल अगर गेप डाउन खुलेगा तो अब्यसी बात है आज यहां पर बना के मार्केट उपर चला गया तो नीचे की तरफ कहीं ना कहीं 15 मिनिट बाद भी मार्केट सस्टन करने लग जाएं तो आपको पता है ना कि पुट के तरफ यानि कि कॉल का जो अप्सेन है आपने अप्सेर्व क्या होगा इतना जल्दी बढ़ता भी नहीं लेकिन जो पुट का अप्सेन है जब मार्केट ग के तरफ तो भी हम पुट के तरफ लाइक कहीं ना कहीं जाएंगे क्लियर होगा दोस्तों अब चले जाते हैं आप संचेन पे 23,648 के आथ पास कहीं ना कहीं क्लोस दिया है फिन निप्टि आप आचुके हैं फिन निप्टि के आप संचेन पे और यहां पे अगर आप देखो के दोस्तों 23,648 के आथ पास क्लोस दिया है 23,650,23,700 पे 3,69,000,23,750 पे 1,89,000,23,800 पे अगर आप देखोगे 2,00, तो कुछ खास कॉल राइटिंग डिक नहीं रहें कल के दिन एक्सपार ही होते हैं भी 23,850 पे 1,00, उसके उपर 3,00, तो क्लियर हैं बात कल के दिन उपर के त तरफ जा सकते हैं कहीं पे भी कुछ खास कॉल राइटिंग तो नहीं है तो 23,700 कहीं हम बाइंग की तरफ जाएंगे ठीक है और अगर मैं बात करूं दोस्तों नीचे का तो नीचे भी कुछ खास पूट राइटिंग नहीं यानि कि सेलर में ना कॉल राइटर को कन्विक्श पर जाएंगे उनका सब कुछ न्यूज की ऊपर कहीं नहीं कि बेस होगा लेवल आपने देख लिया तो सही है और अपसें जिन पर कुछ खास डाटा नहीं है उनली दो लाग दो लाग दो लाग तो क्या बोलो मैं मतलब कोई खास पूट राइटिंग नहीं है दोस्तों जि अगर ब्रेकडाउन करता हुआ दिखा तो भी आप उट के तरफ जा सकते हैं वीडियो अचला का वीडियो को लाइक कर दीजिए जाके फ्री वाले ग्रोब पे जॉइन हो जाएए और अपने ममी पापा को बहुत सारा प्यार दीजिए उनका हमेसा क्यार कीजिए चले दोस् एकन्ड वीडियो पे देंगी तो मुझ टेक क्यार वाएं और सी यू